आसी सी क्रिकेट वाल्कम 2019 में इंडिया की इंगलेंड की हाथो हार के बाद मेस धोनी पूर्व क्रिकेटर्स के निशाने पर है। भारतिय कप्तान सौरव गांगुली ने बल्लेबासी रवये पर सवाल उठाए। रिशप पंत और हार्दिक पांडिया के आउट होने के बाद भारत हुआ आखरी पांच ओवस में 71 रन चाहिए थे। सबी की निखा सर्वस रेश्ट फिनिशर रहे धोनी और केदार जाद चाहे जैसे भी हो और चाहे गेंज जहां भी पड़े आपको चौका या छक्का लगाना ही होगा। मेरे पांस इसके लिए कोई स्पस्टी करण नहीं है। मैं इने एक एक रन के बारे में नहीं बता सकता। लेंट और उच्छाल ने भी भारती बल्लेबाजों को गच्चा आखिर में पांस विकेट बचा कर आप 338 का लक्षिय हासिल नहीं कर सकते। टीम इंडिया के रवईये से फैंस हैरान। इंग्लेंड के पूर्व कप्ता नासिर हुसेन ने कड़ी आलोशना करते हुए कहा कि भारतीयों के रवईये को देखकर फैंस को निराशा हुई होगी हुसेन ने कॉमेंटरी करते हुए कहा मैं बहुत हैरान हूँ क्या चल रहा है भारत ऐसा नहीं चाहता है उसे रण की जरूरत है वो क्या कर रहे हैं कुछ भारती प्रिशनसक स्टेडियम से निकलने लग गए है निश्चित तोर पर वो धूनी से बड़े शौट चाहते हैं ये वर्ल्ड कप का मैच है दो चोटी की टीम में खेल रही है भारती प्रिशनसक चाहते हैं कि उनकी टीम कुछ और प्रियास करे टीम के लिए जो खिमले और वही मांजरेकल बोले धूनी ने हैरान किया पोर्व भारती क्रिकेटर संजे मांजरेकर ने भी हुसेन की हामिहा म मिलाई मांजरेकर ने कहा अगर कोई टीम भारत के विज़े अभिहान को रोक सकती है तो वो इंग्लेंड थी हाला कि आखरी ओवर में धोनी का रवया हैरान करने वाला रहा कोहली ने किया बचाफ कोहली ने आलोचनाओ के बावजू धोनी का बचाफ किया और कहा कि मैच के आकिर में विकेट धीमा हो गया था जिस पर शॉट लगाना मुश्किल था और उन्होंने कहा मुझे लगता है कि धोनी ने बाउंडरी लगाने के लिए काफी कोशिश की लेकिन ऐसा नहीं हुआ इंग्लेंड ने सही छेत्र में गेंद बाजी की और गेंद रुक करा रही थ हुआ